बिहार के भागलपुर में बम ब्लास्ट में सात लोगों की मौत हो चुकी है। यहाँ जिले के ततारपुर थाना क्षेत्र के काजली यतीमखाना के पास भीषण ब्लास्ट होने के बाद सात लोगों की मौत हो गई, जबकि बारह से ज़्यादा लोग घायल हो चुके हैं। मरने वालों में एक महिला और एक बच्चा भी शामिल है। ब्लास्ट गुरुवार देर रात को हुआ है। विस्फोट इतना ज़बरदस्त था कि घर पूरी तरह से जमींदोज हो चुका है। इसके साथ ही कई और घर भी क्षतिग्रस्त हैं। लोगों के मुताबिक दर्जन भर से ज़्यादा लोग घायल हैं और सात लोगों की मौत हो गई। घटना के बाद भागलपुर के कई जनप्रतिनिधि और पुलिस बल मौके पर पहुंची। जेसीबी लगाकर मलबे को हटाया जा रहा है। घायलों को अस्पताल भेजा गया है, जिसमें कुछ की हालात गंभीर बताई जा रही है। विस्फोट इतना तेज था कि पाँच किलोमीटर तक लोगों ने धमाके की आवाज़ सुनी तो वहीं बारूद की गंध स्टेशन चौक के पास तक लोगों ने महसूस किया। वहां मौजूद लोगों ने बताया कि कई घंटों तक बारूद की गंध हवा में ही रही। यह घटना कोतवाली थाने से महज सौ मीटर की दूरी पर स्थित एक मकान की है। इस ब्लास्ट से एक तीन मंजिला मकान जमींदोज हो गया। घटना की जानकारी पर डीआईजी सुजीत कुमार, एसपी बाबूराम भी मौके पर पहुंचे। घटना के बारे में कहा जा रहा है कि इस इलाके में पटाखे बनाने का काम किया जाता है। इसके साथ ही पुलिस इसे ब्लास्ट के एंगल से भी देख रही है। भागलपुर पुलिस को कुछ ही दिनों पहले आईबी ने भी अलर्ट किया था और यहाँ संदिग्ध गतिविधियों की बात कही थी। तो वही स्थानीय लोगों के मुताबिक सब ए बारात के लिए घर में बम बनाया जा रहा था, जिसके बाद ये ब्लास्ट हुआ। वहीं डीआईजी सुजीत कुमार का कहना है कि एफएसएल की टीम जांच कर रही है, इसके बाद ही स्पष्ट हो पाएगा कि यह किस तरह का विस्फोट था। वहीं भागलपुर के डीएम सुब्रत कुमार ने कहा कि सभी अधिकारी जांच कर रहे हैं, घायलों को अस्पताल पहुंचाया जा रहा है, घटनास्थल पर मलबे को हटाया जा रहा है। जांच के बाद ही ब्लास्ट के बारे में ज़्यादा जानकारी मिल पाएगी। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।